बड़ी मुश्कल से हाथ आया था और हम उसे दस दिन भी जेल में नहीं रख पाए अगर ये बाद मीडिया को पता चल जाएगी तो हमारी दजीया उड़ जानी है सर एक ऐसादनी हाई जो हमारी मुदद कर सकता है कौन है कैदी नमबर 150 ओ गुरू पाई छे कोई बात नहीं इसका स्टाइल है गुरू सर ये आपसे बोड़ा इगोवला है ऐसे बहुत नहीं सुने काई प्लीजर आई इजट से बलाईए गुरू पाई कौन बोला रहे मामू ओ तु है क्या है खाकी ओ पाजी ये मूँ क्यू रटका रखा है कैदे नंबर 650 निकल लिया तुझे कैसे पता वैसे 620 ने मुझे भी आफर किया था लेकिन आप उनने भी ठान लिया कि अपनी पूरी सजा इज़त के साथ यहीं काटूँगा बाच गया थांक्यू गूरू तुम भागते तो हमार मुसीबत में फास जाते अचल बोल 36 इंच का टीवी डबल डोर फ्रिज़ फ्री का वाइफाई और हाथ में स्मार्टफोस क्यों लिकल गए यवाज वाइफाई मांगा है कुछ हाइफाई नहीं मांगा है मान जाए ये ना सार सार मान गए ये सार भी मान गए जेल का ब्लू पिन 620 की कोटरी इधर है राप चेक वो पॉक्रा जाएगा ना फेर इनसे का ज़रा थोबड़ा सोधार है देखो इस काम के लिए चाहिए ब्रैड न्यूज शूज और पबल गम जूता तो सौमज में आया पर ये बाबल गम किस लिया आरे यार ये अप उनका स्टाइल है एए कमान फालो मी अब तब तो बहुत दूर निकल गया होगा अप उन एक सगे भी निकमा सकते तुम लोग इस पाइक पर एंड ते पहुंचो अपर उसके पीछे जाता है वो रहा अब और शूट जन्दी अरे वा गुरू खोब भालो ये कैसे किया अब एक कैरम बोड की कुईन होती है ना आप उनको देखके पॉकेट में घुजज जाती है पकड़ अब तुझे पता चला होगा कि पुलीस चाहे तो मुझरिम को गंदे नाले से भी निकाल सकती है लोहा लोहे को काड़ता है गुरू भाई जैसे अच्छे मुझरिम पुलीस की मदद भी कर सकते है पुलीस रेकॉर्ड में दर्श कर दो के गुरू पाई पुलीस के दो आदमियों को मार कर जैल से पाग गया है और जब तक ना मिले ढूंड़ों से केल सब झाल झाल आपके मकाराशी है तो मकारों से सावधान रहना होगा और पूरे महीने में ये तो कफ़ा है वागी लेखता हूँ और अब कुम्ब राशी मेरी राशी? गुरु गुरा के प्रभाव से आपकी सारी उमीदों पर पानी फिर जाएगा आस पास के लोगों से कष्ट मिलेगा और सोना भी प्लास्टिक बन जाएगा ठुलू है तु जोतेशी बाबा ये चेन और रिंग सब प्लास्टिक है क्या? इतना सोना कभी तुने देखा है? अबे चोर रही इस तेरा ये गुरू भाई आयला है तु कब आये चोटू? फाल तुकी बात मत कर पहला आप उनकी खादिरदारी कर कुछ बहुत बड़ा चोर है आपन चोर चोर ही होता है चाय चिंदी चुरा या तेरी तना LED टीवी अरे कितने दिन होगे गुरू से गले मिले हुए अबे अपन को भी इतना माल देके कितना टाइम हो गया तुझे पता था मैं आने वाला हूँ जो मेरी लिए सब लिया आया अभी अभी टीवी पर जोतिशी कह रहा था गुरू आएगा और सब कुछ ले जाएगा बलक जपकते ही दो आगया इस बर के साया बेल से या दिवार से दिवार से अच्छा और जेल की ड्रेस अब है वो ट्रेन में छोड़ाया अरे पाप अरे पुलिस के कुट्टे सूं के हुए यहां तक आ सकते तेरी अवा क्यों निकल गई वो मुझे इस जनमें नहीं पकड़ सकते क्यों आप उन गेट अप चेंज करेगा कैसे कैसा लग रहा हूं बोल पहले जैसे कुछ परपड़ा है यह फिल्म नहीं है यहां चश्मा पहनते ही क्यारक्टर रमीर हो जाता है और उतारते ही विकारी तो अभी क्या करेगा बाप तुम्हें इंडिया छोड़ना होगा गुरू आच्छा तो आप उन बैंककॉक जाएंगे बाई साब जाने के लिए इतने पैसे काफी नहीं है अगर मिल जाएं तो पर उधार देगा कौन उधार नहीं नगत अरे बापरे एक इंची आँ वाँ और मेरा खेल खतम होता लक्ष्मी को तु कहीं से भी खोद कर निकाल लेता है ना धन लक्ष्मी का तो मुझे धरम पती जैसा समझ पर बेटा मुझे तो शुब लक्ष्मी चाहिए वो पता नहीं कब मिलेगी ये शुब लक्ष्मी कोन है? मेरे दिल की धरकन, मेरे बजपन का प्यार ओ, फ्लैश बैक फिर बोलो बोलो बो अरे जाने दे यार तू ये सोच कि अपनलोग बैंकॉक कैसे जाएंगे? फ्लाइट लेके ने ने अपनलोग साइकल से चलते हैं न चिंदी चोर कहीं का अबे वहाँ जाने के लिए पास्पोर्ट लगेगा कैसे बनेगा? शकुर बस्ती से तो चला ये लो जी जाओ अरे गुरु भाई गुरु भाई अस्तालो आलेकुम गुरु भाई टिप टॉप हूँ गुरु भाई बाजबाई गुरु का पास्पोर्ट बनाना है घंडे बर बना डालता हूँ न ये रहे डीटेल्स और फोटोस बेशी कर रहा हूजी हो जाएंगा मैं योगुना ओके भाई गुरु गुरु मैं इस माल का पैसा लेके आता हूँ चल्ड तुम क्यों हारे हो दूर उसके लिए आये हो उपर जाके बजाओ और नाचो गुरु उपर तुम्हारी वाली रतालू भी है रतालू? रतालू बना दूगा तेरा कचालू रतालू घुरू? येश? और पर.. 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 पर... परपस ओimal बिसेट अब ढिना काम कआज ओड़ कुम जाएगा जाएगा, ओयल मसाज और ido सेंड़ुच मसाज इक्स्क्स्कूज मी कौन है कि शुबलक्षमी तुम हो कितने दिन बात मेली कैसी हो तो पती कहा है पच्चे कहा है मेरी शादी नहीं हुई ऐसे कैसे तुम्हारी शादी तो हो गई थी ना आप किसी और लड़की से कंफ्यूज हो रहे हैं मुझे सरा पहन देंगे तैंक यू शुबलक्षमी मेरा नाम शुबलक्षमी नहीं सिर्फ लक्षमी है जो भी हो लक्षमी तो है ना वह गुरू कोई जान पेचान हो ली थी क्या अब बताया था ना शुबलक्षमी थी कौन तुम्हारे दिल की धड़कन बच्पन का प्यार वो जब स्कूल में साथवी क्लास में थी तब मैं उस को तुम पढ़ते भी थे प्यार करता था पर उसका वो खरूस बाप को लोशन एक्टम कुट्पा था उसने हम दोनों को अलग कर दिया और इसके शादी किसी और से करवा थे तब समय एक्टम आवारा की तरह घूम रहा हूं चाइड मेरे थी जवान हो गई थी जवान हो nai naham vidéo रूजा निकल लिया मेरे पापा का नाम कुल्भू incl हमत नहीं नर्मदा प्रसाथ है तक रभलत तुम्हारी माने नर और वंह दोनों से शादिक आनदी चाचियले एक तिर शे दो है थी यह था झाल ना मेरी मा का नाम आनंदी नहीं है है नहीं यार लगता है पुन किसमती फूटी है पर कुछ भी कहो लड़की कमाल की है अब है जो भी हो एक बात कहूँ मेरे सपनों की शुबलक्षमी इसके रूप में मिल गाई है एक ता क्या है फोर नंबर निकाल इसका सुबू यू ज़स्ट वीट आयम कमिंग है राइच द बच् Hopkins चलो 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 एक्श्क्यूस्च्मी पैसे बेंककोट उरह चाही ना नो मेरे ब हन बैंकोक चाहन रही है सुरिये तो आप क्या चाहिए आप फोन नंबर चाहिए आपना फोन नम्बर चाहिए यह लिखो ओधनочки यूउ बोलिए एक नैट सेवन एट सेवन प्री टू स्री टू फाइब और मेरा आप देखता हूं कैसे दूर जाती हूं बोर्डिंग बास निगाल भाई यह लो बोर्डिंग पास और यह लो पास पर कप अब इंडिया में वापस कभी मत अब है मुन्ना यार शूब लक्षमी को फोन करने में नानी क्यों आ रही नानी की आत्मा को हिच्च कियां क्यों दिलबा रहे हो आराम से है अरे अरे सुनना जब वो हलो बोलेगी तो मैं क्या बोलेगा हाइ डार्लिंग मुझे नहीं होगा सच में अब करते में शरब आरे पप्पू क्या कहोगे कुछ और कहतो हुगा तो कहो है लो अई लव यू एक मिनटा सॉरी आइ लव यू शुशु लक्षमी नहीं हूं राज लक्षमी हूं ने जोट की मोलते हो तुम शुबलक्षमी हो कहा ना भाईया यह नंबर नगर पालिका के कुट्टे पकड़ने वालों का है कुट्टे पकड़ने वाले का हाँ जब किसी एरिया में कुट्टा जादा बहुके तो हम उसे पकड़ लेते हैं अगर तुमने फिर से फोन करके परेशान किया तो पुलिस से दुलाई कोई नतीजा नहीं निकला सूसू लक्षमी दोखा दे गई कि कि अ में अ अ कि अ कि अ कि अ जी क्या गुर्ब इतो एक दम संतो से में सासे चल रही है अच्छा है, गोलिया इसके दाई तरफ लगी है अस्पताल ले चलते शायद बच जाएगा चल सुन, अब इसको अंदर तू ले कर जाएगा और तुम? मेरा जाना ठीक नहीं है, चल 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 ओके गुरु गुरु गुरु, क्या हुआ, बोला कॉलकाता पॉलिस तुम्हें ढूंटे मेरे घर तक पहुंच गई थी मकान मालिक ने मेरा नंबर दे दिया है, बैसे में फेंक रहा हूँ, हमें यह से निकलना चाहिए रुपे, अब कैसा है वो? हो सेफ है, आप चलो ना, पता नहीं क्या होगा अरे, तुम रुक यूँ गए? रिसेप्शन पे उसका नाम क्या लिखवाया था? उसे जानता नहीं हो, तो क्या नाम लिखवाऊंगा? यह उसका है? यह लेके जा, पेशन की नाम की जगए तुम मेरा राम लिखवाते ना, यह उसके पेट के किनारे पर रखते ना, पुलिस आएगी तो मुझे पकड़ेगी, लेकिन जेल वो जाएगा यह तो धोका हुआ ना? कोई टेंचन नहीं, पुलिस को जब पता लगेगा कि मैं वो नहीं हो तो उसे छोड़ देगी, इतना टाइम काफी है, मेरे बैंक कॉप निकलने के लिए प्लाइंट कियर, चल बेटा यही तो है मेरे सपनों की रानी, आज मिली गई मेरे को यही तो अपना वो हवाइजाज है जो अप उनको पैंक को खुड़ा कर ले जाएगा अभी लो अरे पाप ने? भजगे, पुलिस आ गए लेट के राइट? लेट में है पाख अरे रूख किसानों को लेकर सीम साब की वीडियो कॉन्फरेंसिंग फूरी हो गई है सर, हम दोनों मंदिर जा रहे थे पुजा के लिए तो इनों ने खामखा पकड़ दिया वो बाद में पहले गाड़ी में बेटो शंकर यार यह चश्मेश अप उनको शंकर क्यों बोला रहा है लगता है यह वही वाला है बैठो शंकर बैठो ना शंकर मरमाय का कवी कलेक्टर साब कह रहे है ना बैठो मेरे पहुंचने तक सारे ड़कुमेंट्स मेरी टेबल पर तयार रखना समझ गए क्या हो शंकर परिशान हो सर मेरे पास बहुत दिनों से तुम्हारा एक चेक पड़ा हुआ है वही देना है चेक कितने का सर वही 25 लाग का 25 लाग का उसमें और कोई मतलब जेश्टी फेश्टी जैसा टैक्स तो कट नहीं होगा ना सर ऐसा कुछ नहीं है शंकर तो देदी जैसर शुपकाम में देरी कैसी सब के सामने देना ठीक होगा किस-किस के सामने देंगे सर तो हमारे Old Age Home वालों के सामने शंकर बाबू शंकर बाबू आये है आये जी कबसे नहीं देखे हो हम तो पुछ at पुलिस? क्यों भाई? मैंने क्या किया? यह तो केलेक्टर साफ के महरबानी है, जो मुझे यह आपपड़ के लिया है. केलेक्टर साहब, अब चेक. मैं आपकी सहायता के लिए चेक, शंकर को दे रहा हूँ. ठेंक्स. अरे-रे, क्या कर रहा है, क्या कर? अरे क्या क्या किसकी कीमत भी जानते हैं क्या थी तो क्या हमारी कोई कीमत देश अगल माभू यह हमारे हाथ की रडाई है आप ख़डूस बुट्टा पैसा मिलने से पहले ही चेक फाड़ के रखती है सर इसे तो ऐसे फाड़ा है फिर से चिपक भी नहीं सकता ओके तुमिदर आओ वो लोग नाराज हैं क्योंकि उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि तुम्हारा फैसला उनके हक में है मैं दस दिन बाद दूसरा चेक लाता हूं तो कि इस बार चेक नहीं सर आप कैश ही दे दीजेगा क्या है ना सर इतने सारे नोट भाड़ नहीं पाएंगे उल्लू के बुट्टे सरकार कभी भी कैश नहीं देथी तो आधा कैश आधा चेक दो क्या पत्ति लाग का मामला है इन बुट्डों में से कोई टंक फशा दे तो ये इन बुट्डों के बस की बात नहीं दो हर जगा कोई ना कोई एक होता है क्या बना रहा है भुर्जी पूरी हैं आप योग treatment है यहां का अधाराशन मेरे दुसरे घर बेजा पहले ऑब में वहां क्यों वहां पर नो मेरी बीवि रहती है मझे वा फबंद है रे भुर्जी वाई शंकर आये हैं कम से कम आज तो पणिर भुर्जी बना दे भाई चने की डाल खा के तेरे मूँ से इतनी बद्बू आती है कि पडोसी भाग जाते हैं उपर से पनीर भुर्जी खाएगा मोटे बाई आजकल तुमारा कुफा बहुत जादा हो रहा है बुट्दो फे दंग से बात परो नई तो किफी दिन भड़क जाएंगे सबके सब सठीया गया है कौन भड़केगा फोफले बुट्टे लों का आश्रा में के फिल्म का सेट बेचेंगे तो कितना मिल जाएगा एक डेट करोड तो मिली जाएंगे शंकर के लिए दूद और दूसरे के लिए कॉफी ये लो शंकर थैंक्स शंकर ये कॉफी है कॉफी कॉफी और तुम पहरे महमान को देते है ये कौन है मेरा प्यारा दोस आपका नाम क्या है शंकर मेरा नाम बता दो आपको इनके नाम काचार डागना है नाम पूछने बर इतना नाराज क्यों हो गया बताना मैंने बकरी का दूद लेकर आई, अब फिर बताऊंगा शंकर को इतना गोश्टा तो नहीं आता अब तर तद तुम्हें नाम बताना ही पड़ेगा दॉबर मैं, तुम्हें अपना नाम कुत्ते पर क्यों रखा है मेरे पापा का प्यारा कुत्ता मर गया तो वही नाम मुझे दे दिया तुम्हारा नाम क्या है? पारवती पारवती? पुरुष का नाम? मेरे फादर की एक प्रेमिका थी, उसी के नाम पर रख दिया तुम्हारा बाप अच्छा था, तुम्हें इंसान का नाम दे दिया अच्छा तुम शंकर को कैसे जानते हैं? एक कॉफी पिला के सब पूछ लोगे क्या? मूम की दाल में कुछ काला पिला है, मैं ढून निकालूगा सर, चोटी सी गलती हो गई है, गोली तो चलाई पर शंकर बच गया ब्लडी फेलियर, बोल की गोली दुखा दे गई, ये मत बोल गलती हो गई, कभी नहीं अगरवाल नेवर फेल्स, उसकी मौत अब दूर नहीं है, आयल डील विध हिंग इन लोगों के फोटो के हर्ती क्यों उतार रहे है, आज के दिन इन लोगों का शाद है बिटा, छेके छे, आज ही मरे थे, हाँ बिटा, इन सभी ने एक साथ आत्मत्या कर ली थी, ऐसा क्यों, शंकर बाबो की जान बचाने के लिए, शंकर बाबो, आज हमारे गाउं में बच्चों और भूडों ने उफवास रखा हुआ है, वो तभी खाएंगे जब आप ये पुझा पूरी कर देंगे, और इसके लिए जरूरी है कि आप दरपन करते हैं, आहां, आईए, आईए, चलना जाए, एक आदमी को बचाने के लि गुरू, मुझे बहुत डर लग रहा है, ऐसा लग रहा है, हम भूद बंगले में आ गए हैं, मैं तो कहता हूँ, यहां से जल्दी से जल्दी भाग लेते हैं, अरे तुम के रह रहे हो, बेचारे, सिर्फ मेरी जान बचाने के लिए, छे बुडों ने आतम हद्या कर ली, ब सारे के सारे गदे जिन्दा हैं, और अच्छे लोग बिचारे मर गए, गुरू, देखो टापिक से आवा मत जाओ, अंकर को पांच लोगों ने मारा, और उसके लिए छे लोग मर गए, यह जगा से नहीं से निकल चलो, नहीं जाओंगा, जब वो कलेक्टर कैश देगा, जल्दी बारो, जल्दी बारो, तब शाओंगा, तब पेट में गैस भार गई है, इनका कोई भी रिष्तेदार फोन नहीं उठा रहा, किसी से बात नहीं हो रही, कुछ समझ नहीं हो बहला क्या करें, आँ तो देख क्या रहOW, इनके मूह में सासे दोने, तोने इसके मूमें परमेश्वर दफ दिन में एक बर्मूद होता है गंदी नाली की वाफ आती है वो डाबर का हमदर्द कहा है मेरा डावट करेक्ट था अब मैं भॉकूंगा नहीं डारेक्ट काट खाऊंगा उल्डे जोहम की रूल के हिसाब से पुलिस को बुलाना है अरे आर आप फर समय पुलिसी बुलाते रहते खुद भी तुकुछ करीए यहां भीट क्यों लगा रखी है यहां क्या हो कया रहा है इंको सांस लेने में तफलीक हो रही है ये दारू काम हैक रही है आरे तुहीं प्रकिया हूगा और क्या मुझे तुल्शी की महां है अपी एक आदमी की सांसे लिख हो रही हूँ और तु कुत्ते की तरह सूंग रहा है छल मूख से मुल घप सके चल चल जल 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 फर दे आप बाइड़ आपने मूख से आफर ना तैसे लग रहा है लाव सीन पोट इन चल भाई इतनी जल्दी आने क्या, क्या यह, इनको बरने के लिए छोड़ दिया और आब आ रहे हो, तू क्या कर्चा पाने ही, आई, सु, सु, शुबलक्ष्मी, क्यों की, यह तुमारे, मेरे दादा जी है, हमारे दादा जी है, आरे मुझे तो बता ही नहीं था, नहीं तो मैं खुद ह आप जाकर सोजाई, मैं देख लूगी, सुना आपने, जाई, जाई, सोजाईए, मैं यहां यहां रुक रही हूँ, आप भी जाईए, प्लीज गो, ओके, अपनी दारों की मैक चुपाने के लिए, तूने मेरी वार्ड लगा दी, आप देखना, गलास हैंडेड पकड़ूंगा तुझे, दादा जी, इन लीडिस के पास तो फिलिंग्स होतीच नहीं है, कितना हैंडसम दिख रहा हूँ, वार्ड में जाओ, सॉरी, एरपोर्ट पर मुझे पता नहीं था कि आप ही शंकर है, मैं याप पहली बार आई हूँ, मेरे दादा जी राद भर आपकी तारीफ करते रहें, आप अन्याय परदाश्ट नहीं करते ना, बिलकुल नहीं, बुराई भी सहन नहीं होती आपसे, कभी नहीं, तो मुझे आपकी हेल्प चाहिए, बताइए ना, मेरे एरिया की कॉर्परेटर को पीटना है, हो जाएगा, हम, लेकिन क्यूँ, वो कॉलणी साफ नहीं रखता था, तो उसने प्रोटेस्ट करने के लिए मैंने उसकी घर में कच्रा फेक दिया, फिर उसने मुझे फपण आर दिया, लेकिन क्यूँ, तुम प्रोटेक्ट करें तो कोई भी मार देगा, हाँ मैंने प्रोटेक्ट नहीं से देख लीजिए और फिर साइन कर लीजिए सर अच्छा अंज ने कव्वा लेकर आई है क्या गर लेगा मारने आया मुझे एक कौन के नीचे दूंगा नश्राइब शाट कैसा लगा थैंक्यू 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 सो माच यह सब क्या है हम कहा है है क्या बोल रहा है यह मुझ्रीमों की बात कोई नहीं सुनता यह कलकत्ता जेल है कलकत्ता आपने हमें क्यों बखड़ा है और आज डेट क्या है आज जन्वरे सर जन्वरे सिक्स्टीन को हमें हैधराबाद बहुचना है और हमें कुछ जरूरे डॉक्यूमेंट जमा करने हाई कोट में प्लीज किसी और की जगा मुझे पैर भी चेक करो ये गुरू भाई नहीं है सर प्लीज हेल्प मी अगर हम वा नहीं पहुचे तो सब कुछ बरबाद हो जाएगा ठीक है ठीक है मैं देखता हूं कब राव नहीं सर आप क्या करेंगे सर कुछ समझ नहीं आ रहा है सर प्लीज इसे अलग सेल में रखो जाए इसे कोई बात भी न कर पाए और जब तक गुरूप पाई नहीं मिल जाता इस पे निगाह रखो वरना हम सब की नौक्रियां चली जाएंगी यह केलेक्टर भी कैसा है यार ना तो पैसा आरा है ना फोन पास कर रहा है आपन लोग टेंशन हो रही बहुत टेंशन मतलो यह लो आज मंगा नुआर का दिन है मैं चूता भी नहीं अगर कोई अपने हाथ से पिलाने तो अहाँ पोछो ए शंकर बाबू यह क्या पी रहे हो पीने रहां हो ले रहा हो क्यों ले नहीं सकता मैं ङले सकते बहला ग्रीटी में क्या हुआ श्कार पानी पीने करूंगा इन लोगों को टेस्ट कर्वाओ आप पीजिए अंकल जी यह तो ग्रीन टी है रहा क्या ग्रीन टी है ग्रीन टी और स्कॉच विस्की में क्या फर्क है तू जानता भी है नल का पानी पी के बड़ा हुआ है इसको मैं टेस्ट करता हूँ यह क्या ग्रीन टी और विस्की का टेस्ट एक क्यो है कोई नए अब्रेंड है क्या पुराना ब्रेंड है, ग्रीन टी का, बेट की प्रॉब्लम थी तो पी रहे थे, गलत है क्या, आप ही रोग बताईए, क्या आप हाल तो आदमी है, शंकर बशतता है, शंकर बाबू जैसे इसांकर शक करता है, बेवकूप कहीं का, इसे चपल से मारो, इसमें हमारी मीन खराब क अबे खाना खाता है या घास खाता है, चलो सब्देने, बाई, तुमने भुडे फेरों को फोते फे जगा दिया है, ये ना खुद फोहेंगे ना मुझे फोने देंगे, इनकी फेवा में मेरी बच जाएगी, ये फीन दिखाना फरूरी था क्या, यहाँ डीवीडी बदल ग अभी जितमा खुश होना है, हो ले, मेरे दर्दे दिल में बदला है, जब कल वो कलेक्टर यहाँ पैसा लेकर आएगा, तब तुछ पर लगाऊंगा जी एंड का बोर्ड, इसकी तो बहुत भुगता है, अरे भौकने देना, तु वेट कर, इसकी फिल्म तो हम बनाएंगे, दर्वाजा खोलिए, हेल्प, हेल्प, अरे अरे, क्या हो रहा है, पर पर आपने तमा तमा हो रहा है, देख कर मज़े क्या ने उठाउ से, अरे, यह क्या कर रहा है, यह कोई आता नहीं है, जिसे तु गूम रहा है, आप कौन है देवी, रात के साखली प्रहर में, मैं कॉल सिंटर में काम करती हूँ, कुछ गुंडे पीछे पड़े थे, जब कुछ समझ में नहीं आया, तो यहां चली आई, पानी वानी पियोगी, वो नहीं चाहिए, अभी पीकरी आई, जारू है, हो में पते दवाई, इतनी रात को मुझे से सिधी लड़की की रक्षा कीजे न, ए फगली, पेरे फोटे से कमरे में फोजा बहुत मजा आएगा, कोई जरुवत नहीं, देवी, आप कृपा करके अपने आपको, इशा संभाव है, शंकर, डाबर, वहाँ लोग खरा के लेते हैं और गैस छोड़ते हैं, रात को ये मेरे कमरे में सो सकती है, करेक्ट, इनसे आपको कोई खत्रा नहीं, ए देवी, ये कुट्टे की तरह रखवाली करेंगे, क्या हुआ, गरम दूद से हाठ चल गया, दूद मैं दोनों ही करम है, दूद पियो ना है, पहले आप पीजे फिर में पियोंगी, ये कमरा क्यों घूम रहा है, पकड़ो पकड़ो, हो गया काम, बेश हो गया, हो, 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 हो इज़त सो तेड़े सो रही होती है एक ही होती है चुपकर और बताओ क्या हो देखी बहीं यह कैसी कैसी बात कर जारें शुपजा नहीं करूं उसकी बात का कोई सबूत है तो बताओ सबूत की इतनी इंपोर्टेंस होती है अरे खुद को ही ले लो तुम तुम असली शंकर नहीं हो मैं जानता हूँ पर सबूत नहीं है जिस दिन मेरे हाथ सबूत लगाना तो मैं चुटकी बजा कर जेल पहुचा दूँगा इसी लिए तो वो मुझे ये दे गई है ये क्या है सुबूत देख ये सब मैंने नहीं किया न और नहीं तो क्या तेरे बाप ने किया पर ये कुछ अलग दिखता है मेरे तो फुल पैक है उसकी तो बाड़ी ही नहीं है जब ये सबूत पुलिस देखेगी न तब वो तेरी शंकर डाबर कहां गया एई डाबर शंकर मुझे पुलिस और बीवी की मार से बहुत डर लगता है आज से तु ही मेरा शंकर गूर और शंकर अपने मुँ में टेप लगा कर बैट नहीं तो मैं इस आर्ट फिर्म को आसकर रवार्ड के लिए भेज दूँगा मेरे मुझे पर ताला कब तक रहेगा जब तक कलेक्टर कैश न दे दे मुन्ना ये का कि सकिया अब मुन्ना तुम्हारा मुन्नो लाइक स्कॉर्पिया में बैठा है तो उसके साथ आना चाहेगा या फिर उसकी लाश उठाएगा सर्फ तकी हाई शंकर तीन साल वेट किया अब और नहीं करूगा इस बार तु बच नहीं सकता दिखाओ तेरे ओल्ड एज होम में बुढ़ो की शेव बनाने वाले मेरे लोग है उनके उसद्रे दिख रहे है न मैं सर्वेक इशारा करूँगा और तिरे कुठे कट जाएंगे दिखाओ ये रुको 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 बताओ क्या चाहिए तुझे फर्स टाइब शंकर ने कहा है कि मुझे क्या चाहिए तेरा लग साथ दे रहा है, गुड़, चल अब मैं तुझे बताता हूं, वन, फिंगर प्रिंट्स चाहिए, तिरे काओं के दस लोगों के, टू, लॉयर से केस बापस लेने को बॉल, त्री, मैं तुझे ट्वेंटी फाइव क्रोर्स दूंगा, और तु ये देश छोड़कर पार चला जाएगा, टु, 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 टुवण्टी फाइव करोर्स, हा, हा, मतलब पच्चिस करोड, येस, ये पंद्रा करोड है, ले जा, बाखी के दस करोड, पेपर साइम कराने के बाद मिलेंगे, अब निकल, एए मुन्नो, अगरो, चाल पेटा, बाए उठा, ओके, ओके, एए अंग्रेजी सूट, ये पैसा तो लेके जा रहा हो, लेकिन तू ये मत समझना कि जब भी तु चाहेगा, मुझे अपनी उंगली परना चालेगा, क्योंकि जो अपन चाहता है, वाइच अपन देखता भी है, और कोई समझ लेना, वाइच इस सारे पैसे तुम्हारे है, कुछ बुड्डों को दे दूँगा, कुछ तुझे दे दूँगा, और बचावा पैसा मैया और शुबलक्ष्मी, इस सूटकेस में क्या है शंकर बाबू, कैश, कितुना, पंदरा, लाख है, करो, करो, किसने दिया, किसी कर मेरा, शंकर के गाउवालों को मिला, लेकिन शंकर तो तुम ही हो ना, अबे, ज्यादा ओवर एक्टिंग मत कर, आप उनके सामने जूड़ बोलने की ज़रूरत नहीं, क्यों मेरे गुड़ो और शक्कर, अगर किसी ने चिपकर ये बात सुन ली तो उसकी तो ऐसी वाट ल अरे, क्लब मतलब लाइन्स क्लब, वहाँ आपका सम्मान है, सम्मान मोझे बसंद नहीं, मैं नहीं जाओंगा, मान जाए शंकर बावू, आपके सम्मान के लिए ना सही, हमें मिलने माले 4 लाग के लिए दिचलिए, 4 लाग? करोणो लूटकर आया है, उपर से लाग का जन में भी बोल नहीं सकता सार, नो, मेरे साथ चलने के लिए तयार हो जाओ, जालो, वापस चलिए, वापस चलिए, वापस चलिए, जन्ता वापस जाने के लिए खड़ी होगा ही, तो हमें चलते, शो खत्म हो गया, वो सब लोग आपी का इंतजार कर रहे थे, इसलिए आप सबको नमस्कार, इस सबक्रह में जमा होने की एक वज़े है, एक व्यक्ति, नाम है शंकर, कुछ समय पहले तक वो अपने ही सवालों का जवाब ढूंड रहे थे, और आज बहुत सारे सवालों के वो खुद जवाब है, कौन है ये शंकर, उनके बारे में जानने के देखते हैं, ये फिल, रायल सीमा में बसा हुआ एक छोटा सा गाउं है नीरू, मतलब है पानी, पर वहाँ पानी नहीं है, गाउं की प्यासी धर्दी बहुत दिनों से अपने अच्छे दिनों का इंतजार कर रही है, इसी गाउं के गरीब किसान के घर में पैदा हुआ एक चंकर बाब को देखा बाबा, देखिए, नोट नकली हो सकता है, जमीन नकली नहीं हो सकती, आज तो आप इस जमीन को बिच देंगे, पर जब कल यही जमीन आपकी आँखों के सामने करोडों में जाएगी तो आपको अफसोस होगा, जमीन से बढ़कर कोई सहारा नहीं, वो दस्तवी जिकापी है आपका परिवार इस समपत्ती की वज़े से चैन की नींच सो सकता है, मान लिया, अगर वहाँ कुछ उखता तो ठीक था, लेकिन वहाँ पानी कहा है, बंजर जमीन को बेचना वैसा ही है, जैसे बीमार पूड़ी मा को बेचना, हल चलाने से कुछ पैदा तो होता नहीं है, म अगर इस जमीन के अंदर के पानी को, हम किसी तरह भी बाहर निकाल पाएं, तो इस जिले के सारे गावों को इसी गाव से पानी दे सकते हैं, ये बात तो तुम पिछले छे मैने से कह रहे हो, हम और कितने दिन तक उमीद लगा कर रखें, बताओ, रुको, मेरी बात सुनो, म नीरू रखा गया है, यही पानी कॉर्परेट कंपनी के सबसे बड़ी जरूरत है, वास्तों में उन्हें ये जमीन नहीं चाहिए, इस जमीन के नीचे का पानी चाहिए, ठीक है, आप नदी ढूंडोगे, गहराई निकालोगे, फिर पानी बाहर निकालोगे, ये सब होने त जाएगा, हम आकर उन्हें ले जाएंगे, चलो रहे, अरे हमारी बात तो सुनिये, हटो, जब तुम्हारे गाउं में पानी आजाए, तब साजुराल आरा, शंकर भाया, आप लोगों को कुछ नहीं होगा, हमारा याकिन कीजे, साई, थोड़ा सा आगे लोग, भाया, पानी ने खरीद लेते हैं, और महंगे में फिर हमें ही बेच देते हैं, पहले वो ब्रिटिशर्ज होते थे, अब कॉर्परेट्स हैं, ओ, सुनो, हरिता, हाँ भाया, इधर आओ, इधर आओ, क्या हुआ, ज़र इसे सुनो, पानी, हाँ, अम्मा, इधर आए, पानी मिल गया, आए, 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 पानी मिल गया, सुनिये, हाँ, पानी की आवाज, वो जबीन किसकी है, हमारे रामलाल की, अरे, बोलो, गुरांगा को मारें, और वो वाली, वो कमरुदीन की है, और वो नर्सिंग की, और उदर्वाली वो अपनी है बेटा अरे शेंकर भी ना शेला है बेखिए ये दो आप अ एकॉष का लिए में आपप लोगी कना कि अ इसाए के घुडि French श्यांकर बाबूद, श्यांकर बाबूद, श्यांकर बाबूद क्या हो रहा है आपकेट खोलो कौन हो तुम लोग क्या चाहिए यही बात तो हम लोग भी पूछ रहे हैं कौन है अप लोग देखे यह जमीन हमारी हैं कंपनी से और पैसा चाहिए क्या रेजिस्ट्रेशन के बाद बागी पैसा मिल जाएगा चलो अब यहां से दाफा हो जाओ कैसा पैसा और कैसा रेजिस्ट्रेशन क्या बात करते हो हमने जमीन किसी को नहीं पेची जश्ट अ मिनिट राम बापो समीनों के जिराउक्स डॉक्यमेंट से यहां ले आओ पेची जिरा भी जाओ अबाद यहां जोटने वहां लगाद पैसा से एंपने जुटने लगाद यह एलो जमीनों के आफजाद झाल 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 है याज जो era और नुका ले बग्वाठाः किस पर भरोसा करें बाबा ये लोग इंसान की कोक से पैदा नहीं हुए है कॉर्परेट कंपनी की अउलादे इंसान तो सिर्फ अनाज खाता है यह अनाज वाने वाले किसानों को खाते है इन्हें छोड़ूंगा नहीं इन हत्याओं का हिसाब इन सब को देना ही पड़ेगा ज आज जमीन आजमान एक करना पड़े अचरों अजय को अधिक रुकों इनको मेरी बात तो सुनिये हम लोग बुंडे नहीं है किसान है अपनी प्रॉब्लम केलेक्टर को बताने हाए है सर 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 एक मिनट मेरी बात तो सुनिये प्लीज ठीक है ठीक है सिर्फ उसे आने दो हट जाओ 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 सर हम सब निरू गाओं के किसान है एक मल्टी नेशनल कंप्रे ने हमारे गाओं में कुछ किसान तुम तो पड़े लिखे लगते हों पता नहीं ये लंज का टाइम है ये लंज भी तो इनी किसानों का दिया हुआ है सर आप इन लोग के लिए एक मिनट भी नहीं निकाल सकते ठीक है ठीक है अपनी प्राब्लम एक कागेस में लिख दो सबके सिग्रेंचर ले लो उस पे और मेरे आफिस में चुड़ा दो मैं देख लूँगा सर एई एई रुक जो एई कहां से लाए हो इन लोगों को हम सब एक ही गाओं के है सर तुम किसी बड़े शहर क्यों नहीं चले जाते वहां तुमारी life set हो जाएगी यहां गाओं में अपना सर क्यू काआ रहे हो जाओ बड़े शहर जाओ और life बना अपनी जाओ सर मैं भले ही बड़ा आद्मी बन जाओ किसी बड़े शहर में जाकर कितना ही पैसा क्योंने कमा लो लेकिन मेरी पहचान तो मेरे काउं से ही होगी, शहर से नहीं पर तुम्हें चाहिए क्या? हमें हमारे काउं चाहिए, हमारे बच्चे चाहिए उन लोगों की जिंदगी चाहिए जिने मार कर उनके अंगुटियों के निशान लिये गए इन लोगों के खिलाफ तुम्हारे पास कोई सबूत है मेरे पिता की लाश मेरे पिता हाइस्कूल पास थे ये सारे सर्टिफिकेट्स उसका सबूत है उन्हें क्या जरूरत थी अंगुटा लगाने की इससे बड़ा सबूत और क्या चाहिए देखो मैं तुम्हें उस अगरवाल के पास ले जा सकता हूँ चेक ले लो और मामला सेटल करो अन्न खाने वाला कभी ऐसी बात नहीं कर सकता घास खाने वाले जानवर लगते हो तो बहन है तेरी ये भी क्या गाउं की रहने वाली है काफी जवान है सबान सम्हाल के बात पर आगे बोला तो छोड़ूंगा नहीं सुधर जा पुलीस के कॉलर पर हाट डाला तुरी तेरे जैसे गवार किसानों को कैसे उकसाया जाता है ये मैं जानता हूँ सार ए ए ए ए क्या कर रहे हो अरे वो वो मेरे पापा के ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स थे वो तो दुनिया से चलेगा है उनके सर्टिफिकेट्स को भी जला दिया तुम्हें पाप लगेगा कुछ नहीं लगेगा इससे उनकी आत्मा को शांती मिलेगी अगर तो सुद्रा नहीं तो यही हश्र देरा भी कर दूंगा पुलिस का कुट्टा बिट्ट से ज़्यादा वभागार होता है पर तू नेताओं के तलबे चाटने माले कुट्टे से भी बत्तर है ये वर्दी उतार दे और किसी चपरासी की वर्दी बहले मेरे शंकर को छोड़ देंगे ना शंकर कहा है तो मेरे बेटे शंकर को छोड़ दो मैं आपकी भी पास की ओ शंकर तो ठील है ना क्या हो पूझा हो पूझा हो ये धरते कभी सुख्री नहीं चाहिए चाहे वो पानी हो या हमारे हांसू मिट्टी गीली रहनी चाहिए हमारे जबीन हमारा काउं हमारा पानी हम किसी कीमत पर नहीं देंगे चाहे वो हमारी जान ही क्यों न लेले हां फसल जरूर होगी किसान जरूर जीएगा हम जीतेंगे पुलीस आपकी एक नहीं सुनेगी वो सिर्फ मीडिया की बात सुनती है हमारा चैनल लोकल है बस कुछी लोग देखते हैं बड़े-बड़े चैनल्स हैं बड़े-बड़े अकबार हैं मैं आपको नंबर देता हूं आप कॉंटैक कीजिए परना इस शंकर को मार देंगे हवे नमर देदो बेटा करो जो तुम जानते हो क्या वो लोग शंकर को कभी भी लॉक अप मार सकते हैं अबर कभी ऐसा हो तो पहले हमें बताना फिर देखना कैसी पबलिस्टी होती है परसंटेज भी तुम लाग हमें अपनी जबीन बचानी होगी और शंकर बाबू को भी और उसके लिए मिया हमें अपने गाव में हुए अन्याई को देश को दिखाना होगा हम देश के टीवी चैनल और अखबार को यहां खीच कर लाएंगे किसानों की जीख पुकार भूमंडल पर गुंजेएगी और उसके लिए हम वो ही करेंगे जो हमने सूचा है उनके हिसाब से किसान किसी काम का नह और नहीं है और उस दिन उन्होंने जो निरने लिया वो था मास सूसाइड सामुहिक बलिदान मैं हूं राजो धी टीवी का रेपोर्टर हूँ उस घाटना की रिकार्डिंग मैंने की थी कुछ लोग आया और मुझे गोल्डरिंग कंपनी के अंदर ले गया सर नहीं सर प्ल अज़ी शुरू हुई तो उसके पाने में जो रंग होगा वो हमारा खून होगा शंकर बाबू को रिहा करो और किसानों के जमीने वापस करो हमारे आसों को को गोल्डरिंग में मिलाने वाली फैक्टरी बन करो यही हमारी तमन्ना है यह हस्या जो कभी हमारी फसल काटती थी आज हमारी गर्दन काटेगी में मौन रखा गया फैसला होने तक नीरू की कोला फैक्टरी पर कोट के आदेश से रोक लगा दी गए इस आदेश के बाद एक निश्पक्ष जांच समिती बनाई गई जिसे क्रिश्न मूर्थी कमेटी कहा गया शंकर को रिहा कर दिया जब सरकार ने कलेक्टर के हाद से 25 ल केस लड़ने की जिम्मेदारी श्री शंकर परसाद को दी गई केस लड़ने की खातिर पैसा जमा करने के लिए और शंकर की मदद के लिए सभी लोग देश और परदेश में मेहनत मजदूरी करने के लिए निकल पड़ें क्या ये प्यास बुझेगी पसल क्या खिलेगी बहतिन दुखी आँखों से शंकर हैदराबाद में इस केस के कुछ खास बुज़र्ग गवाहों के साथ रहे कर हाई कोट में केस लड़ रहा है इस बात को तीन साल हो गए लाखों करोणों की ब्लैक मनी रखने वाली मल्टी नैशनल कमपनी से दर दर की ठोकरे खाने वाले किसानों की एक लगातार लड़ाई जारी है इस समय नीरू गाउं के लोग कहां पर हैं क्या कर रहे हैं देखिए शंकर भाई कैसे हो मेरा नाम रहीम है चन्नाई रेलवे स्टेशन पर मैं कमपार्टमिट साफ करता हूँ तुम जल्दी से केस जीतो भाई मन करता है मैं अपने गाउं आकर खेती बाड़ी करूँ भाई शंकर भाई कैसे हो मैं मुंबई के एक गारू के ठेके पर काम करता हूँ यहां कोई इज़त नहीं है सभी लोग दुद्कारते हैं खैर यह सब छोड़िये हम ये लड़ाई जीतेंगे ना मेरा सब को नमस्ते कहना और आप फोन पर मेरी मां से बात करते रहना आप से बात करके उसे हिम्मत मिलेगी भाईया मैं गोविन दादा का बेटा हूँ यहां शहर में गटर साफ करता हूँ जिन हातनों को खेतों में काम करना चाहिए वो गटर साफ करते हैं मुझे गाउं लोटना है भीया, आप जल्दी से केस जीतो ये रहा चार लाग रुपई का चेक, ये केवल पैसा नहीं है ये हर उस गाउं वाले की उमीद है, आसू है जो उसने मेहनत से घर से दूर रहकर जमा किये है हमारे क्लब ने उसे जमा किया है, और अब मैं इसे श्रीशंकर जी को देता हूँ एक बात और, एक खास बात और, एक गाउं के सारे मर्द, मा बाप को, बेटा बेटी को, भाई, बेहन को, यानि अपने पूरे परिवार को छोड़ कर इसलिए दूर रहे क्योंकि उन्हें शंकर पर भरोसा है, क्योंकि वही उन सब को अंदर से हिम्मत देता है मिस्टर शंकर, प्लीज और ये 2400 रुपए के सिक्के हैं, ये कई लोगों की मेहनत की खमाई है सुईकार कीशे ये क्या है, गुरू ने कहा है कि वह कागस तुम्हें कभी नहीं मिलेंगे, अपना पैसा ले लो हलो सर, अब क्या करना है, पुलिस टेशन चलते हैं, क्यों, मैं सरेंडर करूंगा, बहुत बढ़ी गल्ती की है, शंकर के बारे में चानने के बाद, मेरा यहार आना ठीक नहीं है, हलो, क्या, क्या हुआ, ओल्डे सुम्हें में गुंडों ने आकर बुढ़ों को बहुत पीटा है, जल्दी यूटन लो, शेकलवा, शेकलवा, ये देखिए, गुंडों ने हमारा क्या हाल कर दिया है, कागजान पर रंग उठा नहीं लगा लेपद, उनके गुंडों ने हमें बहुत मारा, शंकर बाबू, एम्बुलेंस को फोन किया, ये लोग मना कर रहे हैं, बाबू, मुना, ये हो करो, आए में बरसको बना, जली बाबू, कर दो बाबू, ये हो आए में बाबू, कर दो आए में लबू, झाम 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 है एक अन्बलाज़ा है कि आपकतलυ नगयों, है कि आपकतल हमेंंग जफड़ों कर दो कि आपकतल कि आपकतल आप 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 कर अप कि आप तूस्ट दो इन्हें ऑबुलेंस में देख्टे हैं कौन रास्ता रोकता है अपना आज अब कि जब में आज सेके हुआ है आई! आजा! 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 गुरु, यह लडाई हमारी नहीं है, यहां से निकल लेते हैं। गुरु! शंकर! शंकर! इस पल से मैं ही शंकर हूँ! इस केस के खत्म होने तक उस शंकर को उसी जगे रहने तो! यही सही रास्ता है! मेरा वाला रास्ता! अब चाहे तूफान आए या कॉर्परेट सिस्टम के दलाल आए, मैं एक एक के टुकड़े टुकड़े करके अपने गाओं के खेतों में डाल दूँगा! वाइच है! वाइच है! चल बोल! चार लोगों को बीट कर तू हीरो बन गया है? बहुत कमंड है तुझ में! एए! कमंड नहीं! आप उनका गुरूर है और हीरो तो आप उन दिल से हैं! एए! एए! कॉर्परेट की तारू तेरी बाडी में होगी! लेकिन गाओं के कॉर्पोरेशन का पानी अब उनकी बाडी में है! पंगा मत लेना! तू बदल कैसे गया? हाहा! आफ्टर अगाब पॉस इस बैक! तुझे छोड़ूगा नहीं! बेटिंग! अब जबू भाई आगे! पपु किदर है राजा? कच्रा समझकर म्यूंसिपल्टी वारे उठा ले गए क्या? दर्वासा बंद करो! किसीने भाई को ब्रेक कर दिया इसलिए कमरे में बंद होकर वो ब्रेक डांस कर रहे हैं तुम लोग सब कहां मर गए थे जब वो मेरे भाई को तोड़ रहा था हम सब चवराहे पर आइसक्रीम चूच रहे थे तब वो भाई को तोड़का चला गया कौन है वो? हाई को पीटा हलो हलो यह तो फोन से भी बद्बू आ रही है पामेडी मत कर राजा पंगा लिया है तुने तेरी गल्फ्रेंड तो सुंदर है पर वो मेरे घर के अंदर है सर सर प्लीज उसे कुछ मत कीजिएगा आपके आगे हाथ जोडता हूं पता ही ने सर क्या करना होगा मुझे पॉरन तु यहाँ भाई देखू वो आ गया शंकर अरे आजाजाजाजाजाजाजाजाज मेरी पटाकाव मेरी फुलचअडी इन्होंने तुझे परशान किया ना मैं आप ही इनकी घंटी बजाता हूं तु बस देख दी जाराजाजा मेरे घंटी बजाएगा आजाजा लेकिन फीलिंग ऐसा हूं मेरे भाई को तु जानता नहीं पेर चुलिया सर अब जाता हूं चलना भी ए राजा पेर पकड़ने के लिए कहा था योगा करने के लिए नहीं कहा था मेरे भाई के पैर पकड़ और माफी मांग वो देख, तुझे तकलीफ ना हो, इसलिए उसने पैर फैला रखे हैं मामो क्या अप उनके बने तू कर रहे, अप उन निकलता है, चल भाई राजा कौने बे तू क्या मुझे उल्लू समझता है भाई, इससे पंगा मतलो क्यों रहे ये शंकर नहीं है, गुरु भाई है गुरु भाई, आगे बता दस साल पहले जमने जील में धत तब देखा था बहुत टिंजर है क्या राजा, तेरा नाम शंकर नहीं है ये तो कह रहा है कि तू गुरु भाई है ये क्या खेल खेल रहा है तू किसने कहा है ये गुरु भाई है वो होगा कोई उल्लू का पठा अरे शंकर को शंकर नहीं मानते हो पर कौन है ये गुरु भाई, चोर या उचक का डाबर मट्टो को सर, बहुत हुआ, इसकी हिम्मत कैसे हुई, आपको गुरु भाई के साथ कंपेर कर रहा है आपे वो करेक्ट बोल रहे ला है, आप उन्हें राजगुरु है यहीं इंफर्मेशन मुझे नहीं थी आपे मेल गई नो अभी सम्मालता हुआ गुरु भाई हिमाले से उचे है, तो शंकर भाई आस्मान से उचे है अब ठीक है ना, मैं नहीं बात समझ में नहीं आई मैं तो वो कुत्ता हूँ जो न घर का हूँ न घाट का तुम लोगों की क्या प्राइवेट मीटिंग चालू है इससे को कि मेरे पैर पकड़े नहीं, तुम एंदर चले जाऊँगा अबे रुखना, मैं करवा रहा हूँ ना राजा, पकड़ ले ये क्यों पकड़ेगा, इसे गुरु ने पीता है या शंकर ने ये कौन क्लियर करेगा होई नहीं, क्लारिटी के चैरिटी में मिलती है अभी ले राजा, अभी क्लियर हो जाएगा अरे राजा, जरा इधर तो आजा होके हाँ, बोल मेरे भाई को तुने मारा कैसे? फिर से बताओ राजा, तु कन्फ्यूज है मारना मुझे नहीं था, मेरे भाई को था पपो इधर आ अरे जल्दी आ, क्या हाथी की तरह आराम से चल रहा है मार इसे तेरे बाप का गाल है जो थपड मारा? क्या हुआ राजा? पहले किसी और आससे मारा, भी किसी और आससे मज़ाख सब्जाया क्या मेरे को तो जानता नहीं है बहुत साकटते मेरे में अरे ये कैसा कंद्फूजन है पहले क्लियर तो करो कौनसा हाथ था? ये वाला हाथ गाल कौनसा था? ये वाला काल ना जब यह मारता है तो दोनों गुर्दे बाहर आजाते हैं कोई डॉक्टर भी फिक्स नहीं कर सकता तूने इसका नमक खाया है क्या चले नर्सी चमा तो चाहर यह कैसे किया इसने समझा नहीं यह समझ में नहीं आएगा बसे डरा मत मुझे अब देख मैं क्या करता हूं ले म हम दोनों को अकेले छोड़कर तुम सब जा रहे हो राजा यह सब तो चले गए अब तू भी निकल पैर पकड़ने की जरूरत नहीं मेरी बहन कब से इंतिजार कर रही है नहीं जाता अब तो पकड़ा पकड़ी होई जाए अरे कहा ना रहने दे राजा अब तू जाओंगा पहले पैर पकड़ो फिर जाओंगा मेरे घर में आकर मेरा ही कच्रा कर रहा है जा ना राजा मेरे घर की ओरते आती होगी उससे पहले तू यहां से चल जा आते हो जिंगूर वो अपने पैर छुने के लिए कह रहा है ऐसा है क्या अरे तो जल्दी से पैर चुओ और मापी मा अब तश्रीफ ले जाएए सर्फ ने क्या पैर पड़ू भलाई का तो जमाना ही नहीं इंसानियत तो खत्मी ही हो गई है गुंडे से जूता पॉलिश करवा कर रहोगे जूता पॉलिश करूंगा गुरू भाई से डरूंगा चाहे जमाना कहे दीवाना मैं पैर चुकर पू है आप अब यो ढकन मैं रूम मेर जानों जाना क्या पकड़ कर ले जाओ अच्छा बताओ तुम शंकर हो यह गुरू किस नाम से पकारू तुम्हें शंकर पसंद है राजगुरू गरू तुम्हें राजगुरू है चार हलो चाचा जी शंकर बोल रहा है हाँ शंकर बाबू सुबह आपने जाने से पहले जो लिष्ट दी थी उसके हिसाब से सारी सब्सियां आ गई है लेकिन बस दूद और चाहिए अरे चाचा जी मेरी बात तो सुरिया आप आप ताला तोरी करो गुरू गुरू नहीं हमारा नाम शंकर है आप उन जानता है तो गुरू नहीं है आप कैसे जानते हैं आप उन्हें पलिस वालों की बात सुने थी तो जानता है क्या गुरू किदर है तो आप उनको बता वो मुझे चाहिए अपन उसको हतम कर देगा नहीं बताओंगा बताओंगा तो तुम उसे मार तोगे फिर हमकभी सावित ही निंकर पाएंगे कि हमी शंकर है तो फिर एक काम कर आप उन्हें तुझको यहां से बाहर निकालेगा आप उनके आदमी तेरे साथ जाएंगे गुरु को उनके हवाले करके तू वहाँ से वटक लेना आप उनको सर्व गुरु चाहिए समझांके नहीं हाँ हाँ टिकेट ले आऊँगा तुम बस तयार रहना मैं पुलिस की गाड़ी ले आऊँगा समझी क्यों बीवी से बात होगी तनखा तो पूरी की पूरी उठाते हो लेकिन उन पैसों को फोन पर उड़ा देते हो यहां वाँ टेलते रहते हो अब खड़ा के है चल मेरे साथ हाँ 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 हम लोग नीरू गाउं से आए तो मैं क्या करू बे आप रिपोर्ट लिख देंगे तो हमारी जिंदगी सबर जाएगी रिपोर्ट लिखना कोई कबड़ी का खेल नहीं है कि पेन उठाया कागज निकाला और खुतुतुतुतु करके लिख दिया चलो निकलो भाया गुसा क्यों हो रहो अरे क्यों नहूं तो क्या मैं तुम्हे घर में ले जाकर तुम्हें आर्थी उतार। खातिर्दादी करू गमार कहीं के चलो निकलो चाचा जी मैं बात करता हूँ आप लोग जाईए अब तू क्या बात करेगा आप जरा सर तीस करोण की घूस लेकर सिर्फ छे लोगों की हत्या के बारे में लिखना ये किसी तरह का इंसाफ नहीं है सर ये किसानों के भविश्य का सवाल है और यही सच्चाई है सर कौन सा करोड कौन से घूस कौन से सच्चाई लॉकर नमबर 708 HYFC बैंक में 10 करोड डॉलर्स OSB बैंक में 10 करोड यूरो और 10 करोड के टाइमट्स टोटल हो गए 30 करोड ये रही लॉकर की चाबी अरे ये तुझे का मिल गई? तुम्हारी बीवी के कमर पर लटकी थी सुनते हो क्या हुआ? लॉकर के चाबी नहीं मिल रही है रात को कमर में लगा कर सुई थी तेरी कमर से चाबी निकल गई और तुझे पता नहीं चला? मुझे लगा कि आप चू रहे हो अरे आप कोई मेरी चूने की उमर है क्या? जा अंदर जा जब चाभी निकाली जा सकती है तो जान निकालना कौन सा मुश्किल है क्या रे धमकी दे रहा है क्या धमकी दूँ क्या अगर कुछ भी बड़ बड़ हुई तो मैं 17 साल के लड़के से तुझे मरवा दूँगा जिवनाइल जेस्टिस एक्ट में बस तीन साल की जेल होगी समझा अगर ये नहीं तो किसी लड़के से भारी ट्रक चलवा कर उसके नीचे तुझे बुरी तरह को चलवा दूँगा सेक्शन 304 के तहत उसे बस थोड़ा फाइन ही भरना पड़ेगा घूस खाका कर तू मोटा हो गया है और जुर्म करकर के मैं ठक गया हूँ अब तुई सोच ले पैसा या जिन्दगी फिर मुराखात होगी हाँ भी न सर जब वो धमकाने आया था तो उसका मजाग बनाना चाहिए था ना मज़े तो हसी आ रही है ये कोई हसने की बात नहीं है पसी ने छूटने की बात है क्योंकि वो धाराएं कि नारा था धाराएं कैसे है कृष्णमूर्ती जी अगरवाल से चुगली करने पहुंच गया क्या अबे तू उसे चानता नहीं है उसके साथ किरवार मत कर अरे बबरे मैं तो डर गया अगरवाल से को हो कि एक आदमे उसका बाहर बेस अबरी से इंतजार कर रहा है कोई तुमारा बाहर इंतजार कर रहा है जाओ गो एंड चेक हलो सर मैं टोनी अन गाई से आया हूँ अभी तो कोई ट्रिम करके गया है नहीं सर मैं तो अभी आया हूँ तो फिर वो कौँ था मुझे नहीं पता सर अभी ये सब क्या लगा रखा है क्या सही है तुझे स्पीकर अन कर बे हाँ ठीका बोलो ए अगरवाल जड़ा अपनी मुंडी पीछे गुमा कर देख विरो ए कोर्पोरेट अगर मैं तेरी गर्दन पर अंगठा लगा सकता हूँ तो उसे काट के भेग दिना भी मेरे लिए बिल्कुल मुश्किल नहीं चोड़ोगा नहीं पकड़ा कप्थभे जो छोड़ेगा उस तुरा कहा रखना है ये सिर्फ तू ही नहीं मैं भी जानता हूँ कृष्ण मूर्ती जी चाबिया आ दे रहा हूँ ये ये लो ये रखो भाई कृष्ण मूर्ती जी डरिये मत मैं हूँ न अरे आपको पता नहीं है इस दुनिया में हैं आप वो आपको भी किसी धारा के तहत माल डालेगा समल कर रही हूँ मनी शहर के सारे गुंडे उसके घर पर भेजो और उसके टुकडे टुकडे करके मेरे पास लाओ ग्रीन टी आपके बदन को बहुत फाइदा कर रही है दिन बदिन रौनक बढ़ती जा रही है आबे वो सब तो ठीक है लेकिन तेरी पकड डिली क्यों पढ़ती जा रही है मैंने कंधे के अंदर की हड़ी चटक गई है इसलिए पकड डिली पढ़ गई है डॉक्टर को भी तक नहीं दिखाया उसे भी दिखाया एक स्रे देखकर उसने हैरानी से पूछा मैं क्या करता हूँ मैंने कः पैर दबाता हूँ उसने पूछा पैर दबाते हूँ या पत्थर क्या कहा उसने मेरे पैर को पत्थर कहा मतलब पत्थर जैसे पैर की मालिश मत करो और कोई चारा तो है नहीं है Na wz... महान है आप, महिने भर से सो नहीं पाया हूँ इसी तरह तू पैर दबाता रहा, तो हमेशा की लिए सो जाएगा मुन्ना, अब है मेरा फोन कहा गया क्या क्या रो गुरू, ढूंटा क्यो नहीं ढूं गया, कहा था न, चोर बजार बिलकुल भी मत जाना वो फोन के अंदर की सारी इंफोर्मेशन निकाल गए, जूसरों को बेज देते हैं अरे बापरे, अगर ये फोन गायब हो गया न, तो ये डबर फ्री हो जाएगा सिर्फ फ्री ही नहीं हो जाएगा, आल्रेडी खड़ा भी हो चुका हूँ क्या थे, रोज रोज ग्रीन टी पी-पी के तुम उझसे पैर दबवा के और कॉमेडी करवा के मजा लेता था न, अरे तुन्हें इतना टॉर्जर किया है कि मेरी बाडी के हट्टी-पसली तूड़ गई है ऐसा नहीं है डबर भीया तुम्हें क्या लगता है कि पैर दबाने से मेरे कंदे तूड़ गए और हाथ दबाने से मेरी हाथ की उंगलिया ठीली पड़ गई वही पावर, वही पुरानी ताकत अब भी मेरे पास है अरे, मैं अभी जाकर पूलिस को बुलाता हूँ वह आकर तुम्हारी जक्कित भुलाई करेगी फोन मिल गया मुन्ना मिल गया क्या? पीछे वाली जेब में था, भूल गया था मालूम है, यार फोन खो जाता है तो क्या हालत हो जाती? और तु इसे दिया दिखा कर छोड़ने वाला था असली चैरा देख लिया इसका? डबर बेटा, क्या कहा था? गधा! नहीं सर, मैंने कुछ और कहा था आपने ठीक से सुना नहीं सर, गर्दा कहा था आपने गधा सोच लिया पखले, फोन खोया है नहीं, यह कनफर्म करना चाही था जानते हैं, अंदर के कुकर में बहुत दिन से बात उबल-उबल कर कुकर अचनक फट गया यह दिल के अंदर के फ्रस्ट्रेशन का नतिजाय सर दोस्ती में यह सब नहीं सोचना चाहीए बैठे ना आज शुरू हो जाए अपने पहर यहां रखिए आप ग्रीन टी पीजी है मुन्ना गाड़ी की आवाज आरी ज़रा दिखना क्या होगा यह तो बहुत सारे लोग है डाबर बुड्डो को एक कबरे में लिल्याकर बहार से बंद कर दो ठीक है सर यह क्या कर रहे हो बता था जैसे ही मैं पहला सिक्का उछा लूँ में स्विच आफ कर देना दूसरा सिक्का उछालने पर लाइट्स आउन करना और एक सेकंड बाद आफ कर देना मेरे सिक्के उछालने के साथ लाइट्स आउन चाहिए आफ चाहिए और लास्ट में सारे सिक्के एक साथ ठेग दूँगा, सारे लाइट साउन करके छोड़ देना, समय जबन गया बाप रे, इतने सारे आये हैं, इनमें से कोई न कोई इसका काम तमाम करी देगा उपर वाले, तेरे घर में देर है, अंधेर नहीं है अरे, लाइट कैसे चली गई, हमें अंधेरे में अलट रहना होगा लाइट कैसे की लाइट सारे लाइट सारे लाइट सारे नहीं होगा भूहिभी है! ए, भूपने उलो! किव़ने भूह भूह है? आप एक वहां कोई है एक को आप एक आप कि अच्छा है कि अच्छा मेरी को समझ में नहीं आरा लाइट आगी मैं घर चला जाओंगा तो पिल्कुल सही फैसला है तिरह देखना अभी लाइट चलेगी अच्छा मैंने कहा था ना लाइट चलेगी अच्छा है लाइट आ रही है मैं बाहर निकल जाता हूँ चिक चिक शहर के सारे सडे हुए गुंडे बेज़ें किसी का रूप लेकर तुम्ही मार आओ ना उपर वाले धिला कि भी बाहर आओ रही है मैं डिलाओ ये अ का रहला हुए रह्याओ धर प्लाओ ये बाहर है वाले रहुए ज़ा वालेगी वालेगी है भी बाहर वी वालेगा बाहर थान्याओ भी आपकि लुकाग एपकि लुकागे। अबडर वर धर तो नियो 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 ? अरे बाबा, उठ जाए क्या अगर उठा तो वो आर्मा रेगा गेट पर वो ताला लगा है अपन तुम लोगों को सिर्फ 20 मिनट का टाइम देता है ये बाडीज लारी में होनी चाहिए और लारी मेरे एरिया के पाहर ठीक है भई चाल पंगर भईया आपको कुछ हुआ तो नहीं मैं ठीक हूँ हम लोग कोट में जीत हैंगे इसलिए यह सब हुआ यार डाबर भगवान है यार और वा अच्छे लोगों का साथ देता है इतने टेंशन में भी आपका फोकस मुझसे हटा नहीं भाई इनका फोकस बदलने वाला कोई तो भेज़ दे भगवान ए उठो उठो चलो उठो हेलो ओए वो सेफ है वो सेफ है भाई तुम लोग हर घंटे गाड़ी बदलो फोन नूमबर और सिम बदलते रहो हैदरबाद पहुचने तक होश्या रहना अगर वो कुत्ता गुरू मिल जाए तो मुझे फोन करना ठीक है भाई मैं संभाल मूंगा इस केस से संबंदित सारी जमीने नीरू गाउं के किसानों की है ये वनमन कमिशन क्रिश्टमूर्थी कमिटी ने कंफर्म किया है लेकिन यहां के आसपास के गाउं के 2300 ग्रैजुएट्स ने यहां फैक्टरी बनाने की हिमायत की है उन्होंने अपने सर्टेफिकेट्स आधार कार्ड के साथ अपना प्रपोजल रेप्रिजेंट किया है अब यह रेप्रिजेंटेशन कहां से आ गया उनका निर्युगाव से क्या संबंध है वो ग्रैजुएट्स है उनका भी फ्यूचर है इसमें हम कुछ नहीं कर सकते है यह रेप्रिजेंटेशन फेक भी हो सकता है अगर आपको यह रेप्रेजेंटेशन फेक लगता है तो प्रूफ कीजिए उसके लिए फाइव वकिंग डेज है अब ये केस एक्स्टेंड नहीं होगा तकोर्ट इस अजर्ण शंकर, डॉक्यमेंट्स ओरिजिनल है इन में से कोई भी भारत में नहीं है ये लो, 50 लोगों के नमबर निकाल पाया हूँ हलो, कौन? मैं हूँ शंकर नीरू वाले शंकर? हाँ भाईया, मैं पासवाले काउंका नारायन बोल रहा हूँ बोलिए नारायन, तुमने कोल्ड रिंग की फैट्री के सपोर्ट में साइन किया है न? नहीं भाईया तो फिर तुम्हारा आधार कार्ड और तुम्हारे सर्टिफिकेट्स कैसे लगे हूए? ऐसा है, मेरा एक कॉर्परेट कंपनी से कॉंट्राक्ट है भाई उन्होंने एक ब्लैंक पेपर पर मुझसे साइन करवाया और मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स खुद ही रख लिए है इस बारे में तुम क्या हैदरवाद के कोट में आकर गवाही दे सकोगे? मेरा पासपोर्ट उनके पास है भाई चार साल का कॉंट्राक्ट है तब तक वो नहीं देंगे मतलब तुम नहीं आ सकते? नहीं आ पाऊंगा शंकर तो जितने भी फोन कर ले तुझे यही जवाब मिलेगा ये मेरा कॉर्परेट नेटवर्क है पूरी दुनिया में घूमता है तेरा नेरो गाउ मेरे जाल में छोटे खीडे की तरब भस गया है बचा नहीं पाएगा अबे एक कॉर्परेट तेरे इस जाल में न मेरे गाउं का एक आदमी भी नहीं फसेगा और जिस गाउं को तो कीड़ा बोल के जा रहा है इतना ध्यान रखना अगर वही कीड़े तेरी विलाईती पैंट में घुज गया और तुझे काट लिया तो अंदर कुछ नहीं बचेगा तो जितना सोचता है उतना असान नहीं है तेरे पंक काट दिया है मैंने समंदर अगर शान्त हो तो उसे कमजोर नहीं समझना चाहिए अगर उसमें उफान आ गया तो उस समद्र की सुनामी इंसान को खत्म कर देती है चीथड़े भी नहीं मिलेंगे तेरे कॉर्पोरेट के एक कॉर्पोरेट पॉलिटिक्स है तो नहीं समझेगा अब एक गली की पॉलिटिक्स से लेकर दिल्ली की पॉलिटिक्स तक हर जले की पॉलिटिक्स जनता हूँ मैं उसके आदे तेरी एक कॉर्बरेट पॉलिटिक दो कॉड़ी की है उसे तो मैं अप फ्लीस छोटी उंगली पर न चाहता हूँ चाल पत्नी गली से कट ले तुझे ड़ नहीं लगता क्या तो मैं डराता रहता हूँ ऐसा दिया हूँ जो जितना जलेगा उतना रोशन होगा और तब तक जलता रहूँगा जब तक की राख नहीं हो जाता है इसलिए मेरे सामने कभी मत पढ़ना वरना मेरे इस ताप से तू पूरा का पूरा जुलस जाएगा याद रखना मेरी बाते भूल मत जाना चाल, कल्टी अरो कोई स्कूल है जो वहाँ लोग टाइम से जाए चल मैं थोड़ी देर में आता हूँ, फोन कट एक्स्क्यूज मी, बंतरी जी से मिलना था साब अंदर है ठीक है, चलो चलते है अलो, वहाँ पे नहीं, यहाँ पे इस बार मेरी क्या टाइम है? पचास सेगेंड और प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तुम... नीरू गाउं से आए हम लोग समझ यहाँ, बहुत सारे लोग तुम लोगों के अगेंस्ट है न? वो सब धोके बाजी है सर आप उनलों को विदेश से यहाँ बुला लीजिए सर सोच कर बताता हूँ गहराई में जाकर सोचा कुछ नहीं हो सकता तुम लोग यहाँ पसमी तो अरे, जादा परिशान करोगे तो और गहराई से सोचूँगा डूब मत जायेगा, जा रहा है कोई ज़रूरत नहीं एलेक्शन में पबलिक खोदी हटा देगी तुझे कुर्सी से, चलिए क्या सर आप हमसे वही घिसी पिटी तीन साल पुरानी नूज चलाने को कह रहे हैं कोई होट नूज बताइए उनका मार्केट अब भी है और तीन लोगों को तयार कर लिजे उनकी हात मेत्या संसनी पैदा कर चाहे कॉलर पकड़ो या पैर पकड़ो मीडिया को चाही संसनी शंकर बाबू, वो मीडिया वाले, टीवी वाले हम लोगों की मौत दिखाना चाहते हैं छे लोगों की मौत के बाद हम यहां तक पहुँच गए हैं चार और मर जाएंगे तो गाउं तो सुरक्षित रहेगा हमारा क्या है हम तीन चार साल और जी लेंगे पहले मर गए तो क्या फर्क पड़ेगा बेटर कल तब आएगा जब यह काली राज जाएगी हमें मरने तो बेटर आपको ऐसा नहीं सोचना चाहिए बाबा आपके मरने से कुछ नहीं होने वाला जब पुरा गाउं मुसीबत में होता है तो एक भी एक भी मदद करने आगे नहीं आता क्यों जबकि शहर में सारी खाने पीने वाली चीज़ें वहां इस्तिमाल होने वाला अनाज और डाले तेल साग और सबस्जीया सब कुछ हमारे गामों से ही जाता है फिर भी ये शहर के लोग हमारे गामों की कोई कदर नहीं करते क्यों जिनके नलों में चौने और गटे पानी आता हो उन्हें हमारे आसू क्यूं दिखाए देंगे हम उन्हें अपने आसू देखने पर मजबूर करे पांच दिनों तक किसी को पानी नहीं मिलेगा देखता हूं लोकल चैनल से लेकर नाशनल चैनल के लोग कैसे नहीं आते जिस दिन देश का किसान जाग उठेगा उन शहरी लोगों को छटी का दूध याद आ जाएगा जैगा कैसी होगा बिटा बताता हूं लक्षमी इस शेहर का ब्लूप्रिंट लाओ हूं हम पानी रोक सकते हैं पाइपलाइन में पानी रोकना असान नहीं है क्या हम यह कर पाएंगी इस दुनिया में दो तरह के इनसान पाए जाते हैं एक जो संदेह करते हैं और दूसरे वो होते हैं जो समस्या का समाधान बिना शक के खोज निकाला करते हैं हमारी मदद कौन करेगा हम लोग है ने बाबा हमें लोग इस ते छोड़ गए कि हम बोज थे हम बुढ़े हैं हम क्या कर सकते हैं आजादी की लड़ाई याद है काश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक इस देश की आजादी के लिए काश्मीर से लेकर काश्मीर से लेकर के लिए मेरे साथ कौन-कौन खड़ा है अपने सारे दोस्तों को अपने साथियों को और उन सब ऐसे लोगों को जो भी हमारे साथ आ सकें उन सब को फोन कीजिए बहुत खुशी हुई यह अंदोलन नहीं है हवे नकार देने वाले समाज को सुधारने वाला एक इंजेक्शन अभी शायद दर्ध होगा लेकिन बाद में बिमारी ठीक हो जाएगी बहुत तेर होगी यार जल्दी पानी छोड़ना होगा उदर से कौन है यह लोग पता नहीं कौन है तुम लोग क्या कर रहे हो हलो अरे भाई साब वहलो हलो कहा जा रहो पाइट के दर कहा जा रहो हलो तुम लोग लाइन में हो जी सर्स सुबह पांच बजे पानी छोड़ना था पर अभी तर छोड़ नहीं पाए यह जाके चेक कर ये सर्स ओए अंदर कोई है चुप क्यों हो जवाब दो अंदर बैटके क्या कर रहे हो बाहर निकलो बाहर आते होई यह मैं अंदर आओ आजा यह देख हमारे पास पेट्रोल है और चलाने के लिए पाच्चिस हम लोग बस पच्चिस हैं तुम आओगे तो 26 हो जाएंगे आजा साथ मरेंगे क्या हुआ सर अंदर बहुत सारी लोग है सब बुढ़े हैं सर बैट्रोल लेके बैठे हैं और क्या रहे आत्मत्य करेंगे सर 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 लगता है सारे शहर का पानी बंद हो गया है यहां ही नहीं हिम्मत सागर निजाम सागर हर पाइप्लाइन में किसान लोग बैठे है आज शहर में पानी नहीं पहुचा है इसकी वज़ा किसी को नहीं मालूम उनमें सो कोई बाहर निकला? नो सर यह पाइप्लाइन पचास किलोमेटर लंबी है अगर तोड़ने की कोशिश भी करे तो पाइप फिल से ठीक उने तक शहर को पानी नहीं मिलेगा बहुत टाइम लगेगा सर, यह करकुंड रहा है निरू वाल शंकरे, लगता यह भीड उसी गाउं की है कितना बुरा वक्त आ गया है, किसान भी अपरादी बन गए रिस्पोंस तो बहुत बढ़िया मिल रहा है गरू सारे न्यूज चैनल यही है, बड़े बड़े न्यूज चैनल है पहले हमारी न्यूज देने के लिए हमारी बात का मजाग बढ़ाय करते थे आज वो सारे बार इंतसार कर रहे है इंग्लिज चैनल भी है, गुरू, हमारी बात अब नाशनल इशू है देखो हम लोगों को सिर्फ पबलिसिटी नहीं चाहिए रिजल्ट चाहिए और हंगामा आम जनता करेगी मीडिया नहीं ये खेल कल से शुरू हो जाएगा देखते जाओ अरे अचानक ये क्या हो गया पानी बन क्यों हो एए चिला क्यों रही है तू यह आप है मुझे लगा भूत आ गया अरे बातरूम में पानी नहीं आ रहा है उपर जाके देखना टीवी पे देखो गया अरे बिवकूफ पानी टंकी से आता है तीवी से कब आने लगा आज तो जल रहा है बेटा मेरा और चाचा का तो खूड निकल रहा है सुनती हो अगली बार जब इसे टोईलेट जाना हो तो थोड़ा नारीयाल का तेल पिला देना स्मूध हो जाएगी पाइप-लाइन निकल बेटा जा और सुन अच्छे से नारीयाल तेल पीना उसको बोरो और पानी को प्यासा है, प्लास्टिके घड़ों की डिमांड हेटराबान पे पड़ गई है पप्लिक अपार्टमेंट्स पर हमला कर रही है और ओवर है टैंक से पानी धरकर ले चा रही है अपार्टमेंट्स पर अपार्टमेंट्स पर अपार्टमेंट्स पर शेहर के लोगों की राय जानते हैं जब कुछ घलत होता है तो उसके लिए कानून है यह तो हुई शेहर के लोगों की बात अब देखते हैं कि गाउं के लोग क्या कहते हैं हमें यहां 10 किलोमेटर दूर से पानी लाना पड़ता है आप ला रहे तो कौन से बड़ी बात है खेती के लिए पानी नहीं है गाउं ठोड़कर शेहर आया सोचा यहां पानी मिलेगा पर यहां भी पानी नहीं है हालो लक्षमी तुम्हारा आइडिया बहुत ही पढ़िया रहा मीडिया का ध्यान अब हमारी तरफ है तुम्हारे बिना बोले ही इतना कुछ हो गया तो जरा सोचो कि जब तुम बोलोगे तब क्या होगा ठीक यू मुझ पर मिश्वास करने के लिए और मेरा साथ दिल से देने के लिए तुम्हारा शुक रिया मैं तुम्हारे साथ हुशंकर ठेक यू रक्षमी ठेक यू इस पानी जाम के लिए नीरूगाओ के किसान जिम्मेदार हैं, वो लोग एक ओड एज होम में रहते हैं, इस अपराधिक कारे के पीछे शंकर नाम के आदमी का हाथ है, जिसने शेहर के लोगों को परिशान कर रखा है, शेहर के लोगों का मानना है कि वो इसी आतनपादी से कम खतरनाक नहीं है, शेहर के लोग पुलीस से डिमान कर रहे हैं, चलो जड़ी चलो, हमें जल्दी निकल रहे हैं, अगरो, प्रेस से कह दो कि मैं कल मिलूंगा, उसके बाद सब के दिल और दिमाग में, किसानों की तकलीफे और उनका दर्दी रहेगा, और फिर ये कॉर्परे हैं, लेकिन एक कॉमन दुश्मन के लिए हमें एक हो जाना चाहिए, कॉर्परेट के खिलाफ जो भी खड़ा होता है, अगर उसे सीरियस्टी नहीं लिया गया, तो एक दिन हर गाओं विरोध में खड़ा होगा, मेरी एक शैंपू फैक्टरी है, एक बोटल एक शैंपू बर अगर ऐसा ही चलता रहा, तो कल को मेरी कमपनी भी प्रॉबलम में आ जाएगी, इसलिए उसकी प्रेस मीट को रोपना होगा, बहार से मैंने कुछ गुंडे बुलाए है, शैंकर प्रेस मीट के लिए बहार आएगा, वो गुंडे उसे वहीं, देविल फिनिश हम उफ, थैंक इसलिए मी सर, सर, मुझे आपसे कुछ बात करनी है, बठाओ, थैंक यू सर, कलकत्ता जिल से भागा हुआ, मुझरिम गूरू ये सब कर रहा है, हाँ सर, चलो, एस्पी साब से मिलते है, क्या, तुमने ठीक से देखा, हाँ सर, मैंने उसे खुद देखा, वो शंकर ही है, हमारे इंस्पेक्टर साब, अभी उसे एस्पी साब के आँ लेके गए हैं, मुझे बचाओ, हलो सर, बोलो क्या हुआ, अभी दोनों भी जिन्दा है, इंस्पेक्टर को मार दो, और शंकर को यहां ले आओ, ओके सर, हे शंकर, देख, कितने लोग तिरा इंतजार कर रहे हैं, हाँ, नाट ओली मीडिया, इंटायर इंडिया इस बेटिंग फर यू, जा, गो, बोलना वाँ, गो, तुझ पर भारोसा रखने वाले गाउबालों की सिन्दगियां, तुम मुझे बेचने को तियार हो गया था, मेर 25 करोड रुपए हैं, कैसे छोड़ दिये, कैसे, तुने मेरे आदमियों को मारा था ना, अब मुझे मार, मार, मार मुझे मार, मेरा जीता हुआ केस, आज भी कोट में है, तेरी वजा से, उस कृष्ण मूर्थी को तुने धंकाया था ना, चलब मुझे धंका, धंका, है, ये लोग बुलेंगे, हाँ, ये लोग, हाँ, ये लोग, ये, डिस इस चीटिंग, ये ये पहिवानी है, है, ये लाइट के लिका साना, हाँ सर, लाइट है, नमस्कार, यहां आने के लिए दिल से धन्नेबाद, अब पुछने को बचाई क्या है, तुम्हारे गाउं की वज़े से पूरा शहर परिशान हो रहा है, कावार अनपड कहीं के, हाँ, क्या बोले आप, गाउं, अब, ओ सॉरी जरा पास आई, हाँ, क्या है, कहाँ पैदा हुए थे आप, यहीं, शहर में, आपके पिता जी, गाउ थे, यहीं मतलब है ना, आप जानते हैं, यह शहर हमारे गाउं का वो बेटा है, जिसने अपनी मर्तिव ही मा की खोज ख़बर नहीं लिए, अब बताईए आप, हम गाउं के गवार हैं कि आप, गाउं ही तुम्हारी जड़ है, गाउं को गाली देने से पहले अपनी आवका नहीं जानता, 120 दिन, 120 दिन तक जब एक किसान का पसीना उस धान के खेट की मिट्टी में बून बून मिलता है, तब जाकर अन्न पैदा होता है, और यह भी बता दू, कि हमारे देश में खाना बरबाद नहीं किया जाता, अगर वही देश किसानों को बरबाद होता देखता है, तो फिर हम किस के पास जाएंगे? इस देश में कितनी ही बंजर जमीने हैं, कितनी ही पत्रीले जमीने हैं, क्यों? क्योंकि वहाँ पर पानी नहीं है, इसलिए खेती करने में इतनी परेशानी उठानी पड़ती है, जरा सोच कर जवाब दीजे कि किसान पानी लेने कहा जाएगा? पूछो बेटा, ऐसे ही पूछो. वही मंदिरों के सामने भीख मांगता फिर रहा है, नहीं चलेगी ये सरकार! लेकिन उन्हें कर्ज माफी तो मिली है ना? गब मिली है? कितनी मिली है? बादों पर मत जाएए, जमीन पर आजाएए! एक कॉर्परेट पे काम करने वाला हजारों करोन का उधार लेकर विदेश बाग गया और वहाँ बैठकर विदेशी शराब पी रहा है! सिर्फ पाँच या दस हजार उधार लेने वाला किसान जहर पीकर अपनी जमीन पर जान दे रहा है! ये सही नहीं है! ये नहीं सुचेंगे! मैं दिखाऊंगा सर! इन कॉर्परेट्स की कालिक कर्टूतों की वज़र से हमारी हर्याली जली जा रही है! खेट सीचने वाली नदियां फैक्ट्री से निकलने वाले गंदे बादी से जरीली होती जा रही है! ये मल्टी नैशनल कमपनीज की मशीने हमारी खेटी वाली जबीन पर कबजा करके उन्हें खत्म करती जा रही है! पर ये दिखाई नहीं देता! पर उनी फैक्ट्रियों में हमें नौकरिया भी तो मिलती हैं शंकर! इन फैक्ट्रिस की बात कर रहे हैं हम सारे हेल्दी फूड्स में मिलाओट करके ये उसे बर्बाद करते जा रहे हैं! अंडे को शैंपू में, गाजर को क्रीम में, जोया को साबुन में! दो रुपए का अंडा दस रुपए में, दस रुपए का गाजर सो रुपए में खरीद रहा है ये कॉर्पूरेट वर्ल्ड! इस रेट पर क्या कोई गरीब खरीद पाएगा? फिर भी ये पैसा किसान या गरीब तक कभी नहीं पहाँच पाता है! क्योंकि बिचौलिया ले जाते हैं, ये बिचौलिया धीरे-धीरे और अभी रोता जाता है! अन्नबैदा करने वाला किसान गरीब से गरीब होता जाता है! पॉस्टिक खाना ना मिल पाने की वज़ए से गरीब बच्चे गरीब उड़े बिमारी से मर रहे हैं सर! नौकरी कैसी भी हो, हमारी पहतरी के लिए होनी चाहिए! लेकिन हम उन फैक्ट्रियों के गुलाम बनकर अपनी जिन्दगिया खराब कर रहे हैं! याद रखे खेती भी एक उत्योग है और किसान उत्योगी है! उसे पैचानिये! हमारा छोटा सा गाउं है सर! पान सो परिवारोंगा! और हम पान सो लाग करोन के टरन ओवर वारे कॉर्परेट से मुकाबला कर रहे हैं! जीतने के लिए नहीं! जीने के लिए! हमारी आवाज जब आपने नहीं सुनी तो छे किसानों ने खुद के गले काटकर आत्मा द्या कर ली! अगर हमारे गाउं की समस्याओं को आप लोगों ने नजर अंदास किया तो एक नए एक दिन हर गाउं हमारे गाउं जैसा ही बन जाएगा! समल चाहिए आप लोग! विदेशों से गवाहों को कोर्ट में लाने के लिए अगर ये मीडिया कोशिश करें तो ये दुनिया हिला के रखते हैं! वो ताकत है आप में! पिछले तीन सालों के हम सब लोगों के दर्द को आपको बताने के लिए इन तीन दिनों तक आपको परिशान किया! उसके लिए माफी चाहिए! अगर आपको लगे कि ये सही है तो हमें न्याय दिलाने के लिए हम सब की मदद कीजे! प्लीज! शंकर बाबू, जैनलिस्ट के वल कैमरे पर बोलने वाला रेपोर्टर नहीं, न्याय का सपोर्टर भी है! अब तक हम के वल टी आर्पी के लिए काम करते थे! लेकिन एक जैनलिस्ट का असली काम क्या होता है? ये अब हम दिखाएंगे! गवा आएंगे, किसान जीतेंगे! थेंक यू! किसानों को मिला मीडिया का सपोर्ट! न्याय दिलाने के लिए लडाई जारी है! गवाहों को इंडिया लाने के लिए सरकार से डिमांड की गई है! अगर मीडिया ने इससे सपोर्ट किया तो हम हार जाएंगे सर इस लडाई में कौन जीतेगा और कौन हारेगा मुझे सब पता है इस लडाई में तो मैं ही जीतूँगा जीत किसानों को ही मिलेगी किसी भी समय गवा इंडिया पहुच सकते हैं मुख्यमंत्री खुद उन्हें लेने के लिए एरपोर्ट जा रहे हैं हलो एए गुरू फोटो कैसी लगी एए उसको हाथ पत लगा ना ठीक है बिल्कुल नहीं लगाऊंगा मैंने जो कहा है वो कहा हलो एक मिनट बेटा किसका है आपकी पोती का फ़ोन है हलो हाँ बटी पहरे देखा हमें आतंक वादी बता रहे है ए मन्नू यह राजगुरु कबसे किसान बन गया बैठीवी पर तो बड़ा भाडू स्पीच दिया ये शंकर कौन है, फिर से नाम बदला क्या कितने एकरोड का गोटाला है ए मन्नू, तू और गुरू उनको ठकके बहुत कमा रहे हो है न ऐसा कोई काम है तो हमें भी बता न अलो, अलो, मन्नू गुरू, गुरू ये गुरू कौन है शंकर, शंकर गुरू ये लो तुम्हा पून, गुरू भाई नहीं आया वह आजाएगा, आप खाओ और सुझाओ क्या काब क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ अगर आप दस लोग इस पर अंगुठा लगा दें तो क्या लिखा है इस वे यही की केस वापस ले रहे हैं और अपनी सारी जमीने अगरवाल को दे रहे हैं आपको पुछपर विश्वास तो है न ये चुप विश्वास का मतलब तुम जानते हो बात करता है जमीन हमारी है अघनते हमारा है बता कितना दिका तू हमें कितना नहीं चाह क्या वो जिंदा है ऐ चाचा किसको गहता है रिष्टेदारी इंसानों से होती है तुम से नहीं एक नंबर का धोक मिश्वास है तू अगर उस दिन अंगूठा लगाने को कहता तो लगाते ना अंगूठा लगाते या नहीं बोलो मेरा गुरू भी एक किसान का ही बेटा है सूखा पड़ जाने से जब इसके पिता मर गए तो इसे गोत मे लेकर इसकी मा शेर चली आई वो मजदूरी करते करते एक दिन इसे अकिला छोड़कर गुजर गई इसने पहली बार जानते हैं क्या लूटा अन एक खाना चुराने वा आप लोगों की जिन्दगी को तो जैसी है गलत गलत मैंने आप लोगों से जूट जरूर बोला लेकिन मैं दोके बास नहीं हूं पैसे चुराने आया तो था पर यहां तो भगवान मिल गए मेरे अंदर अच्छाई आने की वज़े आप लोग है और पैसों की लालज के आपका शंकर मुसीबत में उसी को बचाने के लिए मुझे आपके अंगुठों के निशान चाहिए और इसके बिना मैं वहाँ नहीं जा सकता मैं सच कह रहा हूं आप जीतेंगे आप लोग ज़रूर जीतेंगे मैं अंगुठा लगाऊंगा हम अंगुठा लगाएंगे ये लोग हमें हमारा शंकर लादो बेटा हमारी जमीन लादो अगर इन में से कोई एक भी रह गया तो हम जिन्दा नहीं रहेंगे मैं भले ही आओ या ना आओ पर शंकर जरूर आएगा आपकी जमीने वापस में लेंगे सब फिंगर पिंगर्पिंट्स चेक हो गए हैं कन आए सेंड इम या यू कन गो कि पार्प प्तोरोँ तो जरूरूँ जमीर इन में प्रफिंगर्थ हैं कि अगर्ड़ ने अगर्ड़ यू600 खरदो मैं हैं अगर्दो श्रूटरोँ टुजेंसे लोगों गष्यू नोगों तो भी पेसलिवालेगा शंकर को छोड़ दो तू इसलिए आया है ताकि तो डॉक्यूमेंट्स यहां ले आया है शंकर को ले जाने के लिए नहीं शायद तुम नहीं जानते मैं शंकर को ले जाने के लिए आया हूँ डॉक्यूमेंट्स देने के लिए नहीं नो किल है परोफ देजरी निलाए झाल इब डीजर गहे अजå पत हुआ हुआ! आपुआ है आपुआ है क्यां! आपुआ है झाँ कर दो चानल रिखना हुई टूह कर रहा हुई एक वर बोर रफटी है ए कर दो फिर हुई एक टुफ टूहberish एक आर एक जिए एक अबस टूछ टुफ आर एक जबस्त वांदा हुई एक पुछ हुई करके गुरूरू करके गुरू करके गुरू करके गुरू मैं भरी आऊ यह ना आऊ पर शंकर जरूर आएगा, आपकी जमीने वापस में लेंगी बार शंकर जरेंजमी के लिए इतं़ अशयों के ले नपकी जमीस घातान रिंग आपके कि सानन एंभें अबशे लाराण की शातान इनमार आपकी जम ले भाराहि जुए के लिए लेद अबश्हयों Aun riches एपकी लेंगे कर दो कर दो मैंने सबसे निवट लूँगा तुम यहां से जाओ पर तुम शंकर अब सिर्फ एक नाम नहीं रहा एक गाउ है तुम्हें वहार रहना है कल फैसला होगा तुम जाओ जाओ शंकर जाकर अपने गाउवालों से कह देना कि गुरू ने अपना कहा हुआ वादा निभा दिया जाओ प्लीज जाओ मेरिया सपोर्ट से सारे गभादेश वापस आ गए है नीरू के किसानों के साथ साथ प्रदेश के किसानों ने भी मीजा को बढ़ाई दी है हाई कोट में गभाद पहुच चुके है इतने डेर सारे लोग गुरु भाई का इंतजार कर रहे हैं क्या वो आतो फाएगा ना नहीं वो तो कपका मर गया होगा तुम्हें उफे इतनी नफरत क्यों है भाई तुम भी करते अगर उसने तुम्हारी फिल्म बनाई कैफी फिल्म शारी महावारत अभी सुनोगे मो लटकाए रहो भाई फीचे देखो अरे याई चीदा अब फुष होने की अक्टिंग करो ताथ फोड़ दूगा तेरे फाचर होने के बाद सब फोफर तहीं है तुम्हें तुम्हें से समालो मैं लाइट समालता हूँ हाँ अब आओ गुरू गुरू वापस आगे बहुत खुश हो मैं नमस्ते साहर ते सर्थ नमस्ते पाइप में कौन था? मैं था सर पाणी बंद हो जाने से मैं बहुत नाराज था पर तुम्हारी स्पीच से कन्मेंस हो गया गुड थेंकियू सर अगर्वाल को किस ने मारा? हमने सर नहीं नहीं मैंने सर नहीं थिर! अल्वेशा! ओके ओके खूर, खूर, खूर इंसान को मारना अब राध है विवस्था को मारना रेवल्यूशन फैसला तुम्हारे हग में चाता है बहुत शच्चर बहुत बहुत पुपार गुरु ये जीत तुम्हारी है नहीं खिसानों की वो क्या है कि कलकत्ता से मेरे मामों आये हुए है फिर में तब आनी की तरह गया और तुफान की तरह आया मैं तुम्हारे बेने कैसे रहूँगी पांच मिनट बस सबर कर आप उन दाड़ी बना के आया